Hello friends, welcome to my channel. तो जैसा कि आप देख रहे हो, ये येलो साड़ी बनके कंप्लीट हो चुकी है। और और मैंने पिछले वीडियो में ब, ब, बोला भी था कि ये जो कंप्लीट हो जाएगा तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो अपना प्रॉमिस पूरा करते हुए मैं ये साड़ी आपको खोल के दिखा देती हूँ कि ये बनके कैसा तैयार हुआ है। वो देखिए, इसका बॉर्डर जो है आ, कुछ इस तरह है। आ, इसमें मैंने मल्टी कलर नहीं यूज़ किया है, आ, सिर्फ रेड और ब्लैक जो है, आ, यहाँ क्रिम्सन रेड और ब्लैक एक्रिलिक कलर जो आते हैं ना, वो मैंने इसमें यूज़ किया है। बस दो ही कलर से इसमें वर्क है। आप देख रहे हो ब्लैक से पूरा फुल जो है ऑल ओवर साड़ी स्केच जो है एक मीटर आंचल और पाँच इंच बॉर्डर। मैंने जब बॉर्डर बना के दिखाई थी तो उसमें मैंने क्लियर कर दिया था कि आंचल कितना है और बॉर्डर कितना है। तो आंचल था एक मीटर आंचल था और पाँच इंच बॉर्डर था, बीच में फूल है। ऊपर का जो है थ्री एंड हाफ इंच ऊपर का बॉर्डर का जो चौड़ाई है वो थ्री एंड हाफ इंच है। तो आप देख रहे हो जैसे कि आंचल कितना खूबसूरत दिख रहा है। और आपको कैसा लगा लगा, लगा ये डिज़ाइन, वो भी आप मुझे कमेंट करके बताना। तो देखिए नीचे की तरफ से इसमें बॉर्डर है फूल वाले। फिर मैंने जो है साड़ी का नीचे से छोड़ के मैंने फूल वाले बॉर्डर डाले हैं। उसके ऊपर मछली मोर जो है बॉर्डर से मैच करता हुआ डिजाइन है, वो भी मैंने डाले हैं। तो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है देखने में। और कलर देखिए कितना अच्छा इस पे आया है, बहुत अच्छा चढ़ा है कलर। मटेरियल जो है इसका वो पेपर सिल्क है, येलो कलर का पेपर सिल्क है। आप देख रहे हो जैसे ये तसर नहीं है, पेपर सिल्क है। मैं सारी वीडियो में मटेरियल क्या होते हैं वो भी मैं आपको बताते चलती हूँ, ताकि आपको जो मटेरियल पे जो वर्क होता है वो कैसा निखर के आता है किस मटेरियल पे, वो भी आपको समझने में आसानी हो। तो देख रहे हो जैसे कि पे, पेपर सिल्क पे अच्छे से आते हैं वर्क। थोड़ा सा इस पे क्या होता है, वर्क करते समय आपको थोड़ा सा रुक रुक के करना पड़ता है, क्योंकि पेपर सिल्क जल्दी जो है कलर ऑब्जॉर्ब नहीं करता है, थोड़ा टाइम लगता है उसको सूखने में। बट इस पे जो कलर चढ़ते हैं बहुत ही वाइब्रेंट होते हैं, बहुत खूबसूरत लगते हैं देखने में। आप देख रहे हो जैसे दो कलर का भी है लेकिन बहुत खूबसूरत दिख रहा है। कोई ये नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि हर जितना भी लाइट कलर होते हैं, येलो या स्काई या क्रीम, उस पर हम मल्टी कलर ही यूज़ करें। आप दो कलर से बनाओ वो भी बहुत खूबसूरत दिख दिखेंगे। आप आंचल का भी देख ही रहे हो कितना खूबसूरत दिख रहा है। इसमें मैंने मोर और मछली दोनों मिक्स करके डाले हैं और बहुत खूबसूरत दिख रहे हैं।
आप नीचे का बॉर्डर भी आप देख लो जो है वो भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। आपने मेरा ये वाले जो है ना बॉर्डर का जो वीडियो देखा होगा तो आपको पता लग गया होगा, मैंने उसमें सिर्फ आपको स्केच करके जो है दिखाई थी बॉर्डर, और इसमें मैंने पूरा कलर कंप्लीट करके मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बूटी भी देखिए एकदम बॉर्डर से मैच करता हुआ यहाँ बूटी भी डाला गया है, पूरा ऑल ओवर साड़ी में तीन दो करके बूटी है। देखिए, और दिखता बहुत ही खूबसूरत है ये, मतलब सामने से और ज़्यादा खूबसूरत दिखता है ये। ऊपर का बॉर्डर भी आप देख रहे हैं, नीचे का बॉर्डर से मैच करता हुआ ही ऊपर का बॉर्डर था। हालांकि इस साड़ी में मुझे ज़्यादा जो है ब्रॉड नहीं रखना था बॉर्डर का, तो मैं कम में ही इसको बनाई हूँ। जो शॉर्ट हाइटेड होते हैं ना, जिनका जो है लंबाई हाइट कम होता है, उनके लिए परफेक्ट होता है। आप बॉर्डर का चौड़ाई थोड़ा सा कम रखो, क्योंकि ज़्यादा रखने से जो है लंबाई थोड़ा सा कम दिखता है। तो इस ये जो जिनका हाइट कम है उसके लिए आप कम चौड़े बॉर्डर वाले जो है बॉर्डर आप सजेस्ट करो या बनाना चाहो तो बनाओ। देखिए पूरा साड़ी में इस तरह से बॉर्डर है और पूरा साड़ी के जो बॉडी पे जो है बूटी बना हुआ है। अगर आप बनाना चाहते हो तो प्लीज़ बनाइए और मेरे साथ कमेंट करके शेयर कीजिए कि आपको कैसा लगा बना के, या जो है कलर कॉम्बिनेशन कैसा लगा आपको। अगर आपको बनाते वक्त कोई प्रॉब्लम होती है या मटेरियल पे कैसा कलर चढ़ेगा तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा कॉन्टैक्ट व्हाट्सएप नंबर है, आप वहां से मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हो। देखिए ये इसका ब्लाउज है, ब्लाउज का बाजू है ये। बाजू पे को, कोई भरा बड़ा भरा भरा डिज़ाइन नहीं है, हल्का डिज़ाइन ही बाजू पे दिया गया है, क्योंकि हमने बैक साइड में ऑलरेडी पूरा बैक साइड जो है भर के बनाया है, तो इस वजह से बाजू थोड़ा सा हल्का रखा है। आप एकदम से बाजू भी भर दोगे और बैक साइड भी भर दोगे तो वो थोड़ा सा अलग दिखेगा। अगर आप बाजू बैक साइड में पूरा भर के बनाना चाहते हो तो बाजू थोड़ा सा आप हाँ लाइट वर्क में रखिए। देखिए इसका बाजू बैक साइड कुछ इस तरह से है। और हाँ, आपको कैसा लगता है ये बैक साइड कैसा लगता है बना हुआ, या इसमें कुछ और आपको अच्छा लग लगता या आप बनाना चाहते हैं, वो भी आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। देखिए हाँ, बहुत सारे व्यूअर्स ये पूछते रहते हैं कि आपका जो है ये जो कलर है इतना डीप कैसे चढ़ता है, मेरे से नीब से इतना डीप नहीं चढ़ता है। तो वो जो है ना आपको जो कलर मिक्स होते हैं उससे आपको समझना पड़ेगा, या आप जो नीब यूज़ करते हैं उससे आपको समझना पड़ेगा कि आपका नीब का चौड़ाई क्या है। पतले नीब यूज़ करते हैं, चौड़ा नीब यूज़ करते हैं, उससे भी होता है।
ठीक है, उससे भी कलर चढ़ाने का जो होता है वो तरीका अलग-अलग हो जाता है। आप पतले वाले से आप चढ़ाते हो तो उससे आपको पतली लाइंस आएगी, चौड़े वाले से चढ़ाओगे आपको चौड़ी लाइंस आएगी। हाँ, कलर मिक्स करने में भी अगर आपको कलर पतला हो गया तो कलर जो है आपका लाइट नहीं करेगा, अलग दिखेगा। देखिए बूटी भी एकदम बॉर्डर से मैच करता हुआ बूटी है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो आप जो है ना कलर जो जब भी प्रिपेयर करते हो साड़ी पे चढ़ाने से पहले, तो उसका जो है ना आप जो है मिक्सिंग का जो होता है प्रोसेस, वो उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। खूब पतला ना हो कलर, खूब गाढ़ा ना हो कलर, तो आपका जो है कपड़े के ऊपर बहुत अच्छे से दिखेंगे, जैसे मेरे दिख रहे हैं, आप देख रहे हो जैसे, और उम्मीद करती हूँ आपको पसंद भी आया होगा। तो ऐसे ही दिखेंगे आपके भी। तो एक बार फिर से मैं आंचल आपको दिखा देती हूँ। देखिए आंचल कुछ इस तरह से है। मुझे जो भी अच्छा लगता है और बना, जो भी मैं बनाती हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, और बहुत अच्छा लगता है जब आपको वो पसंद आते हैं, मुझे कमेंट करते हैं अच्छा है, क्या है, कमी है, तो वो मुझे बहुत पसंद आते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो भी आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर आप बनवाना चाहते हो तो मुझसे आप व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट भी कर सकते हो। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और पूरे वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए आप लोगों का थैंक यू सो मच.